नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो आज इन्वेस्ट करो कल आराम करो कंसेप्ट के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले बहुत ही बड़े मल्टीबैगर स्टॉक के बारे में, जिसका नाम है BLS International Services Limited. Price लगभग तीन सौ तीस रुपये के आसपास है। तो यहाँ पे कंपनी ने बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट किया है। तो कंपनी यहाँ पे दबा के बोनस देने वाली वापस एक बार। तो इसका रेशियो क्या होगा, इसका रिकॉर्ड डेट क्या होगा, पूरे डिटेल में स्टडी करने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में Disclaimer, कोई भी स्टॉक लेते हैं तो खुद का स्टडी और एनालिसिस जरूर कीजिए। डायरेक्ट किसी को वीडियो को ब्लाइंडली फॉलो करके कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, क्योंकि Stock Market में खुद का स्टडी आप लोगों को Stock Market के लॉसेस से बचा सकता है। तो जैसे कि देखा जाए तो जो BLS International जो कंपनी है, इसने लगभग चार पाँच साल के अंदर जो पैसा है छः गुना बढ़ा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसकी जो रिटर्न है यहाँ पे छः सौ साठ परसेंट के आसपास रिटर्न दे। और जो एक्चुअल जर्नी स्टार्ट हुए यहाँ पे देख सकते हैं दो हज़ार बीस के बाद बहुत ही तगड़े रिटर्न दे कंपनी ने। तो यहाँ पे देखा जाए तो जो कंपनी का बिजनेस है ठीक ठाक बिजनेस है बोल सकते हैं, जैसे कि वीज़ा, पासपोर्ट ऐसे जो सर्विसेज रहते हैं इसको प्रोवाइड करने का काम करती है। जैसे कि बोल सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे कंपनी काम करते हैं। देखा जाए तो इनका जो मेन बिजनेस है ठीक ठाक है, इतना कुछ खास भी नहीं, इतना कुछ खराब भी नहीं। ये तो हो गए कंपनी के मेन बिजनेस के बारे में। तो एग्जैक्टली खबर क्या है, जैसे कि कंपनी ने यहाँ पे बोनस का अनाउंस वापस एक बार किया है। तो वापस एक बार ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी ने ऑलरेडी यहाँ पे मई मंथ में यहाँ पे वन रेस टू वन का बोनस दिया था। मतलब पाँच महीने पहले कंपनी ने यहाँ पे वन रेस टू वन का बोनस दिया था। वापस एक बार कंपनी यहाँ पे बोनस का अनाउंसमेंट करने जा रही, ऐसा न्यूज़ मार्केट में आए। तो इसका रिकॉर्ड डेट क्या हुआ, देखिए यहाँ पे अभी तक रिकॉर्ड डेट सामने आया नहीं, लेकिन यहाँ पे सेवेंथ नवंबर कंपनी अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट डिक्लेयर करने जा रही है। यहाँ पे जब क्वार्टर रिजल्ट आएंगे उस टाइम पे रिकॉर्ड डेट अनाउंसमेंट हो सकता है और रेशियो क्या रहेगा वो भी अनाउंसमेंट हो सकता है। देखिए मैं यही कहना चाहूँगा, जो बोनस और स्प्लिट का जो फ़ायदा होता है long term के लिए होता है, शॉर्ट टर्म के लिए इसका फ़ायदा नहीं होता है। क्योंकि आप लोगों को पता रहेगा शॉर्ट टर्म में जो स्टॉक का प्राइस है बोनस जब मिलता है तो उस हिसाब से एडजस्ट हो जाता है। जैसे कि फॉर द एग्जाम्पल आपके पास हंड्रेड शेयर्स रहेंगे और वन रेस्ट टू वन का बोनस मिलने के बाद क्या हो जाएगा, यहाँ पे दो सौ शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट पे आ जाएंगे, लेकिन आपका इन्वेस्टमेंट उतना ही होता है, सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते हैं। लेकिन इसका फ़ायदा क्या होता है, जब कंपनी यहाँ पे सिर्फ एक रुपये का भी डिविडेंड देगी तो आपके डायरेक्ट सेविंग अकाउंट पे दो सौ रुपये आ जाते हैं यहाँ पे डिविडेंड के। तो यही एक फ़ायदा होता है बोनस और स्प्लिट का long term के लिए। शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टमेंट उतना ही रहता है, सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते हैं। ये तो हो गया बोनस और स्प्लिट के एडवांटेजेस। डिसएडवांटेजेस क्या सच में इस कंपनी में यहाँ पे पोजीशन बनानी चाहिए कि नहीं वो देख लेते हैं, क्योंकि सिर्फ बोनस और यहाँ पे स्प्लिट के चक्कर में कोई भी खराब स्टॉक में पैसा नहीं लगाना है। सबसे पहले चेक कीजिए कंपनी की बैलेंस शीट। तो यहाँ पे जैसे कि कंपनी के फंडामेंटल देख सकते हैं आप लोग, लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी के ऊपर एक रुपये का कर्जा नहीं, शॉर्ट टर्म के लिए भी एक रुपये का कर्जा नहीं। अगर छोटी कंपनी है कर्जा एक रुपये का भी नहीं तो बहुत ही अच्छा साइन रहता है यहाँ पे छोटे कंपनी के लिए, क्योंकि बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प होती है। ये तो हो गए कंपनी के कर्जे के बारे में, क्या कंपनी अपने बिजनेस से रेवेन्यू बना पा रही कि नहीं, नेट प्रॉफिट बना पा रही कि नहीं, वो देख लेते हैं। जैसे कि नेट प्रॉफिट मतलब होता है कि Stock Market में, जैसे कि सब कुछ यहाँ पे एक्सपेंसेस देने के बाद यानी कि खर्चे देने के बाद कंपनी के हाथ में कितना पैसा बचता है उसको यहाँ पे एनपी यानी नेट प्रॉफिट कहा जाता है। तो आप लोग देख सकते हैं कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है लगातार तीन साल से बढ़ता ही जा रहा है। बहुत मतलब बहुत ही पॉजिटिव साइन है। अगर छोटी कंपनी और अपने नेट प्रॉफिट को दिन भर दिन यानी ईयर टू ईयर बहुत ही ज़्यादा बढ़ा रहे तो आने वाले समय में ऐसे स्टॉक बहुत ही तगड़े रिटर्न दे सकते हैं। ये तो हो गया कंपनी के बैलेंस शीट के बारे में। यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग कितना है कंपनी का, 74.4%, बहुत ही अच्छा प्रमोटिंग होल्डिंग है। इसके साथ फॉरेन इन्वेस्टर कितने आप लोग देख सकते हैं, लगभग सिक्स परसेंट के आसपास फॉरेन इन्वेस्टर है। डोमेस्टिक इन्वेस्टर कितने जो येलो में दिख रहे हो यहाँ पे zero point zero five percent के आसपास यहाँ पे, मतलब इतने कुछ ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे पब्लिक कितने एटीन परसेंट है और जो बाकी कौन है यहाँ पे जीरो पॉइंट चौबीस परसेंट के आसपास बाकी लोग हैं। तो देखा जाए तो जो शेयर होल्डर पैटर्न है ठीक ठाक है बोल सकते हैं, प्रमोटर होल्डिंग अच्छा है, फॉरेन इन्वेस्टर का भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अच्छा है। देखा जाए तो कंपनी इन्वेस्टमेंट के लिए थोड़ा बहुत अच्छी बोल सकती है। थोड़ा बहुत क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि कंपनी का साइज़ बहुत ही छोटा है। ऐसे स्टॉक जब भागेंगे तो लगातार यहाँ पे रिटर्न पे रिटर्न देंगे। लेकिन यहाँ पे ख़राब पॉइंट क्या रहते हैं, जब भी गिरेंगे यहाँ पे आराम से साठ से सत्तर परसेंट गिर सकते हैं अपने ऑल टाइम हाई से। अगर कुछ बुरी खबर आती है या फिर मार्केट में करेक्शन होता है तो ऐसे स्टॉक बहुत ही ज़्यादा गिरते हैं। तो यहाँ पे रिस्क भी रहता है, रिवॉर्ड भी रहते हैं, तो आपके ऊपर डिपेंड है कितना पैसा लगाना है इस स्टॉक में। ज़्यादा अमाउंट मत लगाए, सीखने के लिए थोड़ा थोड़ा करके एस I P mode में पैसा लगा सकते हैं। ये तो था आज का ब्रेकिंग न्यूज़। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।